नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं chauhan videos और इस वीडियो में हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करेंगे, इसलिए इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, ध्यान से देखें। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक उसका आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं इग्नू की ऑफिशियल वेबसाइट है, इग्नू की मेन वेबसाइट। इसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं IGNOU declares term and result and grade card for June 2020। तो यहाँ पर एक नया NOTIFICATION आया है जून 2020 के लिए grade card और टर्म एंड रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है। आप यहाँ पर जैसे ही खोलेंगे इसमें तो टर्म एंड में आप देख सकते हैं जून 2020 का ये आ रहा है, जिसमें आप इनरोलमेंट नंबर डाल सकते हैं। लेकिन ये टर्म एंड रिजल्ट के लिए है जो कि अभी इस समय चल रहा है, तो इसलिए आपका इनरोलमेंट नंबर not found आएगा क्योंकि अभी टर्म एंड रिजल्ट डिक्लेयर नहीं किया गया। लेकिन टर्म एंड रिजल्ट का भी लिंक इस बार जल्दी ही डाल दिया गया इग्नू की वेबसाइट पर। आगे आप देख सकते हैं आपका असाइनमेंट का रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं grade card पे आपको जाना होगा। बीसीए एमसीए का है अगर आपका तो पहले नंबर वाले पर क्लिक कीजिए। अगर BDP bachelor degree programme, BA BCom BSc या एएसएसओ प्रोग्राम है तो दूसरे क्लिक पर कीजिए। और अगर आपका अदर प्रोग्राम है जैसे मास्टर्स का कोई कोर्स है तो आपको तीसरे पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इसमें क्लिक करेंगे उसके बाद फिर आपको यहाँ पर अपना प्रोग्राम सिलेक्ट करना होगा और इनरोलमेंट नंबर डालना होगा। आप अपना जैसे ही प्रोग्राम नंबर, इनरोलमेंट नंबर और प्रोग्राम कोड डालेंगे तो आप देखेंगे कि आपका असाइनमेंट रिजल्ट आ चुका है। जैसा कि एक इनरोलमेंट नंबर मैं अभी इसमें डाल देता हूं ताकि आप इसको देख पाएँ। जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं, यहां पर असाइनमेंट रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया है। सेकंड ईयर के जो असाइनमेंट थे वो ऑनलाइन सबमिट किए गए थे और अब सेकंड ईयर का भी रिजल्ट यहाँ पर डिक्लेयर कर दिया गया है। M H I zero eight, M H I zero nine और M H I one zero online assignment submission किया गया था और उसका असाइनमेंट का रिजल्ट अब डिक्लेयर कर दिया गया है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आपका भी असाइनमेंट रिजल्ट आप देख सकते हैं। अगर किसी सब्जेक्ट का आपका रह गया हो या असाइनमेंट रिजल्ट अभी भी नहीं आया हो तो कुछ वेट आपको और करना होगा। जैसा कि इग्नू ने खुद कहा है कि अक्टूबर एंड तक सभी बच्चों का असाइनमेंट का रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि असाइनमेंट का रिजल्ट तो डिक्लेयर किया जा चुका है। जैसे ही एग्ज़ाम ख़त्म होंगे तो उसके बाद कुछ हफ्ते में टर्म एंड रिजल्ट भी डिक्लेयर किया जा सकता है। तो इस वीडियो में इतना ही। आप अपना असाइनमेंट रिजल्ट जरूर चेक करें। इस वीडियो में इतना ही।